पहले राजीव, मैं आपसे समझना चाहूंगी, कल हालांकि हम कितना महत्वपूर्ण योगदान Karpoori Thakur का Bihar के उत्थान में रहा है ये आपने बहुत अच्छे से समझाया, लेकिन कल देर शाम ही इस तरह घोषणा करना, Karpoori Thakur को भारत रत्न देना, जबकि जेडीयू उनके साथ लंबे समय से रही, bjp के साथ Bihar में उनका गठबंधन रहा, खुद nitishkumar ये मांग उठाते रहे, लेकिन आज जो है यानी 23 तारीख को उन्हें भारत रत्न देने की घोषणा की जाती है। एक तरफ हम देख रहे थे अयोध्या में राम मंदिर को लेकर, प्राण प्रतिष्ठा को लेकर किस तरह से हिंदुत्व चरम पर दिख रहा था, और उसी बीच इस विरासत की सियासत को लाकर और Karpoori Thakur को भारत रत्न की घोषणा देकर कौन फ्रंट फुट पर, कौन बैक फुट पर नजर आ रहा है, कितना असर लोकसभा चुनाव तक, क्योंकि अभी भी अभी भी वक्त है और आज हम उस राजनीति को देख रहे हैं जहां पर चुनाव मतदान से 10 दिन पहले भी वोटर को प्रेडिक्ट कर पाना बेहद मुश्किल हो जाता है। कितना असर वोटर्स पर पड़ेगा इसका?
देखिए पूजा, 24 घंटे पहले इसी कार्यक्रम में लखनऊ से मैंने आपके कार्यक्रम में ये कहा था कि धर्म की काट जाति हो सकती है और यही कार्ड दोनों तरफ से खेले जाएंगे। अयोध्या में राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद अब Bihar में Karpoori Thakur के नाम पर जयंती मनाई जाएगी। जेडीयू आरजेडी महागठबंधन इसे बड़े पैमाने पर मनाएगा और भारत रत्न Karpoori Thakur को दिया जाए इसकी मांग करेगा। ये 24 घंटे पहले ही मैंने कहा था और शाम होते होते भारत सरकार ने ऐलान किया कि भारत रत्न मिलेगा। तो अब सवाल जो जिस राम जन्मभूमि की चर्चा ज़्यादा हो रही थी, अब कल शाम से Karpoori Thakur की चर्चा होने लगी है। और इस ये इसकी इसकी वजह क्या है? सबसे पहले 10 साल की नरेंद्र मोदी सरकार को चुनाव की पूर्व संध्या पर सौवीं जयंती पर Karpoori Thakur को ही आ, आ, भारत रत्न देने की याद क्यों आई? और bjp और जेडीयू पहले भी गठबंधन की सरकार में लंबे समय तक रहे और नरेंद्र मोदी यहाँ पर आ, आ, जो प्रधानमंत्री थे उस समय Karpoori Thakur को देने का ऐलान क्यों नहीं किया गया? 2019 के चुनाव के पहले देने का ऐलान क्यों नहीं किया गया? और Karpoori Thakur को भारत रत्न देने की आ, मांग कोई आज की नहीं है, वो बहुत पुरानी है।
हम्म।
दूसरी बात, आ, जो लोग Karpoori Thakur के बारे में नहीं जानते हैं और वो किस बात के प्रतीक हैं Bihar में राजनीति के, थोड़े शब्दों में मैं बता देता हूं कि देखिए, Karpoori Thakur उस समय मंडल आयोग कमीशनों कमीशन के लागू होने के बाद के बाद पिछड़ों की राजनीति करने वाले नेता या उनका उत्कर्ष या उनका ऊंचाई पर पहुंचना दूसरी बात है। आज़ादी के बाद 60 के दशक में एक हज्जाम जाति का आदमी, जिसका Bihar में दो फीसदी वोट भी नहीं है नाजी नाई जाति का, उस तबके का आदमी उन्नीस सौ बावन से विधानसभा चुनाव जीतना शुरू किया और अपने जीवन के अंतिम सांस तक वो चुनाव जीतते रहे। तमाम बार राज्यों के विधानसभा के और, और नेता विरोधी पक्ष रहे, उप मुख्यमंत्री रहे, दो बार मुख्यमंत्री रहे और उन्होंने ऐसे कुछ काम किए कि Bihar में जो अति पिछड़ा वर्ग है, जो सबसे नीचे डाउन ट्रोडन पिछड़ों में है, उन तबकों में उन्होंने अपनी एक खास पहचान बनाई। उन्होंने, वो पहले Bihar के शिक्षा मंत्री थे जिन्होंने अंग्रेजी की अनिवार्यता खत्म कर दी। उस समय अगर कोई दसवीं मैट्रिक में अंग्रेजी में फेल होके भी पास हो जाता था तो लोग कहते थे कर्पूरी डिवीजन पास हुआ है। आ, इसी तरह से जब वो मुख्यमंत्री बने तो राज्य की सचिवालय में जो लिफ्ट थी वो चौथे चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। उन्होंने आते ही ये व्यवस्था की कि वो भी उससे जाएंगे। ये अभी आज की तारीख में देखने देखने में आपको छोटे कदम दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन उस वक्त के लिए एक बहुत बड़ी बात थी कि जिस जाति का, जिस पिछड़े, अति पिछड़े वर्ग का आदमी जिसके दो परसेंट वोट हो, वो अपनी विचारधारा, अपनी जीवन शैली, अपने मुद्दों, अपने, अपनी ताकत के बल पे, अपनी ईमानदारी के बल पर Bihar जैसे राज्य का जो सामंतवादी प्रदेश आज़ादी के बाद सबसे ज़्यादा जाति जातिवाद के ज, ज, जकड़न में आ, आ, जकड़ा हुआ एक राज्य माना जाता था, उसमें अति पिछड़ा गरीब घर का एक बच्चा, एक नेता अपने आदर्शों पर चलते हुए यहाँ तक पहुंचा था। ये छोटी मोटी बात नहीं है। और Bharat Ratna देने से Karpoori Thakur का जितना महत्व या जितनी शान बढ़ेगी उससे ज़्यादा Bharat Ratna की शान बढ़ेगी, ऐसा मैं मानता हूं। राजनीतिक कारणों से बहुत लोगों को Bharat Ratna पहले भी दिया गया था, लेकिन समाज के उस तबके के आदमी को जो Karpoori Thakur आते हैं। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि Karpoori Thakur के बाद उनने, उनके बाद जो राजनीति Bihar में हुई उसमें जो पिछड़ों की राजनीति हुई उसमें lalu yadav ने एमवाई समीकरण पर ज़्यादा निशाना साधा था। nitishkumar 2005 में आने के बाद नीतीश कुमार ने अति पिछड़ों में अपनी जबरदस्त पैठ बनाई और Karpoori Thakur के बाद नीतीश कुमार ही वो नेता है कि जो अति पिछड़ों में आ, lalu yadav से इतर bjp की नहीं थी। lalu yadav से इतर नीतीश कुमार ने उस तबके को उठाने के लिए और उस बैंक, वोट बैंक को लगातार साधने में पिछले 20 वर्षों में काफी काम किया है। जातिगत जनगणना करा के जिस दिन 36 फीसदी अति पिछड़ों की जनसंख्या आई है उसी दिन से नीतीश कुमार ये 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 जो उनका शुरू से उनका जो अति पिछड़ों में जो सेंधमारी रही है उसको और पुख्ता करने के लिए जैसे ही 22 जनवरी को राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम तय हुआ, मुझे याद है कि दिसंबर के आखिरी हफ्ते में जब नीतीश कुमार ने राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद लिया था, मैं उस बैठक में गया था और उस समय भी उस उस बैठक से निकलते ही मैंने बताया भी था कि अब Bharat Ratna देने की मांग की जाएगी और Karpoori Thakur के जन्मशती समारोह को मनाने के बाद पटना में Karpoori Thakur के नाम पर एक बड़ी रैली भी की जाएगी। यानी सीधा निशाना छत्तीस फीसदी लोगों की तरफ था, छत्तीस फीसदी वोटों की तरफ था। ये Karpoori Thakur के नाम पर सियासत की अलग अलग जो तैयारी है वो दोनों खेमों से हो रही थी। ऐसे समय में देखिए भारतीय जनता पार्टी का यही जो तरीका है वो दूसरी पार्टियों दूसरे गठबंधनों से अलग है। वो सिर्फ एक चीज पर नहीं, ऐसा नहीं है कि श्री राम जन्मभूमि का हो रहा है और श्री राम को ही के जरिए ही वो जातिगत समीकरणों को साधने में भी और दूसरे को एकोमोडेट करने में भी भारतीय जनता पार्टी चुनावी दृष्टि से अगर उन्हें फायदा हो रहा हो तो एक मिनट वो देरी नहीं करते फैसला लेने में। अभी आप देखिए उत्तर प्रदेश में 15 से 22 तारीख तक प्राण प्रतिष्ठा का एक हफ्ते का कार्यक्रम चल रहा था, पूरा राममय बना हुआ था उत्तर प्रदेश, अभी भी बना हुआ है, लेकिन उन्होंने जातिगत समीकरण साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी के मूल लोग लाइन में लगे रह गए, लेकिन तीन महीना पहले पचास हजार वोटों से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर विधायक का चुनाव हारे दारा सिंह चौहान को, टाइटल चौहान, दारा सिंह चौहान को उन्होंने एमएलसी बनाने का 18 तारीख को उनका नॉमिनेशन करवाया। और आपको पता है कि उसमें मुलायम, माफ कीजिए, योगी आदित्यनाथ से लेकर सारे नेता माला पहना करके दारा सिंह चौहान का नॉमिनेशन कराने गए। और मुझे पक्की जानकारी है कि बहुत कम ही दिन में दारा सिंह कैबिनेट मंत्री की शपथ भी लेंगे। 2022 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को न जाने क्या क्या कहकर, पिछड़ा विरोधी कहकर, ये कहकर दारा सिंह चौहान bjp छोड़ करके गए, ओम प्रकाश छोड़ करके गए राजभर, लेकिन चूंकि उनके वोटों की महत्ता है, चूंकि वो अपनी अपनी जातियों में एक प्रतीक है और उनकी एक पकड़ है, इसलिए उनको दोबारा लेने में भारतीय जनता पार्टी को कोई हिचकिचाहट नहीं हुई। वो किसी गलतफहमी में नहीं रहती कि सिर्फ राम के भरोसे उसका काम बन जाएगा। उसे मालूम है कि जातिगत समीकरण कैसे सेट करना है, इसलिए ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान को चुनाव से पहले उनको भी कैबिनेट मंत्री का दर्जा दे दिया जाएगा। और इसी वजह से Karpoori Thakur को भी भारत रत्न का दर्जा देकर नीतीश कुमार की सारी तैयारियों को एक झटके में, एक वार में, आ, आ, एक वार में बैलेंस करने की कोशिश bjp ने की है। मुझे ऐसा लगता है 2024 का चुनाव Bihar में, मैंने पहले भी कहा कि अगर महागठबंधन एक साथ रहा और एनडीए एक साथ रहा तो जो सबसे ज्यादा दिलचस्प चुनाव होंगे उसमें Bihar एक प्रदेश होगा। तो Bihar, बंगाल और उत्तर प्रदेश में जो जाति और धर्म दोनों तीन की राजनीति दो तरफा हो रही है, उसमें धार्मिक तो एक है, लेकिन जातिगत समीकरण को भी कैसे सेट किया जाता है, इसका बहुत बड़ा उदाहरण Karpoori Thakur को भारत रत्न दिया जाना है।
बिल्कुल। और राजीव राजीव एक और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, एक बहुत ही कम शब्दों में इसका आंसर चाहूंगी। अगर, क्योंकि अमित शाह का कुछ दिन पहले ये भी बयान सामने आया था कि जो पुराने सहयोगी जो चले गए हमारे पास, उनके लिए भी दरवाजा खुला है, तो क्या ये नीतीश से भी तलखी कम करने के लिए एक कदम आगे bjp बढ़ी है, क्या उसे इस तरह भी देखा जा सकता है?
देखिए, मैंने पहले ही आपसे कहा कि भारतीय जनता पार्टी सबसे मजबूत पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी, सबसे बड़ा चेहरा होने के बावजूद वो किसी को भी एकोमोडेट करने के लिए तैयार रहते हैं, किसी के लिए भी उनके दरवाजे खुले रहते हैं और कभी भी दरवाजे खुले रहते हैं।
हम्म।
मैंने आपको उदाहरण दे दिया, अभी अजीत पवार का केस आप देख ही रहे हैं, आप महाराष्ट्र में देख लीजिए, आप उत्तर प्रदेश में देख लीजिए, आप Bihar में देख लीजिए, वो किसी भी दल के किसी भी नेता का जिसके पास वोट बैंक है, जो जातिगत समीकरण में फिट बैठता है, उसको लेने में bjp एक मिनट भी उसका कोई ईगो नहीं टकराता।
जी जी।
और गृह मंत्री अमित शाह को इसीलिए तो चाणक्य कहते भी हैं।
बिल्कुल, और उसका उदाहरण हमें दिख भी गया कल शाम जब ये घोषणा की गई। ठीक है।